नमस्कार, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आजकल Apple का सीज़न चल रहा है, इसी से हम बहुत ही इजी और टेस्टी डेजर्ट बनाएंगे। Apple crumble, ये बहुत ही हेल्दी dessert recipe है। इसे और भी ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए आप इसमें Grinded Sugar की जगह brown sugar use कर सकते हैं। ये खाने में थोड़ा सा क्रंची और थोड़ा सा जैम जैसा होता है। आप इसमें अपनी पसंद की कोई भी ice-cream या फिर ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। यदि आपके पास Apple नहीं है तो आप इसकी जगह पाइनएप्पल या पियर का भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए बना लेते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को Subscribe कर दें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
सबसे पहले मैंने यहाँ पर तीन Apple ले लिए हैं, जिन्हें कि धोकर छील लिया है। वेट में देखें तो यह करीब 400 Gram Apple हैं। Apple को हम काट लेते हैं और इसके बीच में जो सीड्स हैं उन्हें निकाल दें। अब इसे रफली या थोड़े से बड़े पीसेस में काट लें, क्योंकि इसे हमें पकाना है और इसका जैम बनाना है। सारे Apple कट गए हैं, इन्हें एक पैन में निकाल लें। पैन हैवी बॉटम का ही लें या फिर नॉन स्टिक ले लें, नहीं तो पकाते समय Apple जल जाएगा और इसका टेस्ट चेंज हो जाएगा। अब इसमें आधा चम्मच दालचीनी पाउडर डाल दें। Apple के साथ इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। इस दो चम्मच नींबू का रस डाल दें या फिर आधे नींबू का रस डालें। Apple का जैम बनाने के लिए इसमें आधा कप पिसी हुई चीनी डाल दें। यह टेस्ट के अनुसार आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप यदि पिसी हुई चीनी यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो brown sugar ले लें। इसे मिक्स कर दें जिससे कि सारे Apple के पीसेस पर शुगर कोट हो जाए। इसे गैस पर गरम करने के लिए रख दें और गैस की फ्लेम को हम लो मीडियम पर ही रखेंगे और इसे बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि चीनी मेल्ट हो गई है, पिघल गई है और इसमें थोड़ा सा पानी भी आ गया है। हम इसी में Apple को पकाएंगे जब तक कि Apple सॉफ्ट ना हो जाए और इसका थोड़ा सा जैम जैसा टेक्सचर ना मिल जाए। देखिए इसमें पानी भी आ गया है। हम इसी में इसे पकाते रहेंगे और बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे जब तक Apple सॉफ्ट हो रहे हैं। हम क्रम्बल बना लेते हैं। एक बड़ा मिक्सिंग बोल ले लें, इसमें डेढ़ कप Plain Rolling Oats डाल दें। यहाँ पर कोई भी फ्लेवर वाला ओट्स नहीं लेंगे, हम प्लेन वाला ही लेंगे। इसे हेल्दी रखने के लिए मैंने यहाँ पर थ्री फोर्थ कप आटा व्हीट फ्लावर का यूज़ किया है। इन्हें मिक्स कर दें।
अब इसमें आधा cup brown sugar, castor sugar डाल दें। मैंने यहाँ पर आधा कप पिसी हुई चीनी का यूज़ किया है। इसे भी आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच दालचीनी पाउडर डाल दें और आधा cup butter. Butter room temperature पर ही होना चाहिए या फिर इसे मेल्ट करके डाल दें। मैंने यहाँ पर घर का अनसॉल्टेड Butter लिया है, इसीलिए इसमें एक पिंच नमक भी डाल रही हूँ। यह क्रम्बल की स्वीटनेस को बैलेंस करेगा। आपका Butter सॉल्टेड है तो आप इस स्टेप को स्किप कर दें। इन सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। इसे हाथों से ही मिक्स करें जिससे कि Butter पूरे मिक्सचर में अच्छी तरह से लग जाए और इसका एक अच्छा सा क्रम्बल वाला टेक्सचर मिल जाए। अच्छी तरह से मिक्स कर लें और हमें देखिए बिल्कुल ऐसा ही टेक्सचर चाहिए। क्रम्बल तैयार है, हम Apple को भी चेक कर लेते हैं। देखिए Apple सॉफ्ट हो गए हैं। इसे स्पैटुला की सहायता से थोड़ा सा दबा दें जिससे ये थोड़ा सा जैम जैसा बन जाए। यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि हम Apple को ग्रेट करके भी जैम बना सकते हैं, पर नहीं, हम ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि वो पूरी तरह से जैम बन जाएगा। इसीलिए हम इसके पीसेस काटेंगे और इसको जैम जैसा टेक्सचर बनाएंगे। ये थोड़ा सा लिक्विड ही रहेगा और इसी तरह का जैम बन जाएगा। देखिए बिल्कुल इस तरह से। गैस की फ्लेम को ऑफ कर दें और Apple को बेकिंग डिश में डाल दें। इसी डिश में अच्छी तरह से इवनली स्प्रेड कर दें। अब हमने जो ओट्स क्रम्बल बनाया है उसे भी इसके ऊपर स्प्रेड करें। इसे भी पूरी डिश में अच्छी तरह से इवनली स्प्रेड करेंगे। यहाँ पर क्रम्बल को हम हल्के हाथों से ही फैलाएंगे, बिल्कुल भी दबाएंगे नहीं। और जो बाकी बचा हुआ क्रम्बल है उसे भी इसी के ऊपर फैला लेंगे। अब इसे बेक कर लेते हैं। इसके लिए ओवन को मैंने पहले से ही प्री हीट करके रखा है। डिश को इसमें रख दें और 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर 12 से 15 मिनट के लिए बेक होने दें। इसे हम इतना ही बेक करेंगे कि ऊपर की जो लेयर है वो थोड़ी सी ब्राउन हो जाए। देखिए ऊपर की लेयर ब्राउन हो गई है, बिल्कुल तैयार है। इसे बाहर निकाल लें। इस वक्त ये बहुत ज़्यादा गर्म है, इसलिए इसे ध्यान से हैंडल करें और इसे गर्मा-गर्म सर्व करें। आप इसे vanilla ice-cream के साथ और थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स के साथ गार्निश कर लें या फिर इसे ऐसे ही खा लें। इसमें ओट्स की क्रंचीनेस, Apple की स्वीटनेस और ice-cream की सॉफ्टनेस का अलग ही मज़ा है। यह खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है और बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आती है। यदि यह बच जाए तो इसे फ्रिज में रख दें और खाने से पहले फिर से गर्म करें। इसे आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाने का मन करेगा। जल्दी ही मिलते हैं कुछ और नई रेसिपी के साथ।